नमस्कार, Recipe Mantra में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे nariyal ke ladoo जो झटपट बनके तैयार हो जाएंगे और इसका जो स्वाद है वो बिल्कुल मार्केट की तरह होगा। और इस लड्डू को खाने के बाद कोई भी ये नहीं बता सकता है कि आपने इस लड्डू को घर में बनाया है। तो चलते हैं फटाफट से इस रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन दबा के मेरे वीडियोस को लाइक करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
लड्डू बनाने के लिए यहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई रख लिया है, गैस को मैंने ऑन कर लिया है और अब मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच घी। मैंने जो घी डाला है ये पिघला हुआ घी नहीं है, इसलिए मैं एक चम्मच घी डाल रही हूँ। अगर आप पिघला हुआ घी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप दो चम्मच घी डालें। घी हमारा मेल्ट हो गया है, यानी कि घी हमारा पिघल गया है और ये हल्का सा गर्म हो गया है। गैस का आंच हमें बिल्कुल धीमा रखना है। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो कप नारियल का बुरादा। अब हम इसे लगातार चलाते हुए डेढ़ से दो मिनट भून लेंगे ताकि जो घी का फ्लेवर है, टेस्ट है, वो हमारे नारियल के बुरादे में अच्छे से आ जाए। इसे भूनते समय गैस का आंच हम बिल्कुल भी तेज नहीं करेंगे क्योंकि जो नारियल के बुरादे का कलर है वो नहीं चेंज होना चाहिए। बस हमें इसे हल्का सा इसलिए भुनना होता है ताकि जो घी का टेस्ट है वो बुरादे में अच्छे से आ जाए। और अगर नारियल का बुरादा भूनते समय कढ़ाई के तले से हल्का सा भी जल जाए तो लड्डू का टेस्ट खराब हो जाता है। तो हमें इसे लगातार चलाते हुए भुनना है। और ये मैंने नारियल को हल्का सा भून लिया है और आप देख सकते हैं कि जो इसका कलर है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो जिस कप से मैंने नारियल का बुरादा नापा था उसी कप से मैं एक कप दूध डाल रही हूँ, क्योंकि मेजरिंग का सही अनुपात होना बहुत ही ज़रूरी है। मैं मेजरिंग कप का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कोई भी कटोरी या घर में कप होते हैं उसका इस्तेमाल कर लें, लेकिन एक ही बर्तन से सभी चीज़ों को नापें, तभी हमारा लड्डू बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगा मार्केट की तरह। अब हम इसे लगातार चलाते हुए पका लेंगे ताकि जो दूध है वो अच्छे से नारियल के बुरादे के साथ सूख जाए। और गैस का आंच यहाँ पे मैंने मीडियम और लो के बीच में ही रखा है। एक बात का आप खास ध्यान रखिएगा कि गैस का आंच हमें मीडियम और लो के बीच में ही रखना है। तेज आंच पे हम इसे बिल्कुल भी नहीं पकाएंगे। हमने जो इसमें दूध डाला था वो पूरी तरीके से नारियल के बुरादे के साथ अच्छे से सूख गया है। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ तीन चौथाई कप चीनी। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगातार चलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक कि चीनी अच्छे से घुल ना जाए। इस लड्डू को बनाते समय ना ही हमें पिसी हुई चीनी की जरूरत होती है और ना ही बूरा की, क्योंकि नारियल के बुरादे के साथ जब हम चीनी डालते हैं वो अच्छे से पक जाता है, यानी कि घुल जाता है। जो चीनी होता है वो नारियल के साथ घुल जाता है और जो नारियल का बुरादा है वो चीनी के जो रस होता है उसके साथ अच्छे से पक जाता है।
चीनी हमारी अच्छे से घुल गई है और आप देख सकते हैं कि जो हमारा ये मिश्रण है वो पहले से थोड़ा सा गीला हो गया है। पहले हमारा मिश्रण काफ़ी ड्राई था। जितना चीनी का पानी था वो मैंने अच्छे से सुखा लिया है और इसमें बहुत ज़्यादा चीनी का पानी नहीं निकलता है, हल्का सा चीनी का रस निकलता है जिसके साथ नारियल का बुरादा पक जाता है अच्छे से। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चौथाई cup milk powder. Milk powder डालने से क्या होता है कि जो हमारे लड्डू का टेस्ट है वो काफ़ी बढ़ जाता है, क्योंकि हम इसमें खोए का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। इसलिए अगर आप इसमें थोड़ा सा मिल्क पाउडर डाल देंगे तो लड्डू का जो टेस्ट है वो काफ़ी बढ़ जाएगा और खाने के बाद इसे कोई बता भी नहीं पाएगा कि इस लड्डू को आपने घर में बनाया, बिल्कुल मार्केट वाला टेस्ट आने वाला है इस लड्डू में। तो थोड़ा सा मिल्क पाउडर डालेंगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर मिलेगा लड्डू को। अब हम इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तीन चार मिनट हम इसको बिल्कुल धीमी आंच पे पकाएंगे, या आप इसे तब तक पकाएं जब तक कि हमारा मिश्रण अच्छे से ड्राई ना हो जाए, यानी सूख ना जाए। बिल्कुल भी बिल्कुल भी हमारा जो ये मिश्रण है वो गीला नहीं होना चाहिए। तो इसे तीन चार मिनट तक अच्छे से पकाएं। और ये मैंने इसे तीन चार मिनट पका लिया है और आप देख सकते हैं कि ये अच्छे से सूख गया है, हमारा जो मिश्रण है बिल्कुल ड्राई हो गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे फटाफट से एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। और इसमें हमें इलायची पाउडर डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि नारियल के जो बुरादे का अपना एक टेस्ट होता है वो कम हो जाएगा अगर आप अगर आप इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे। इसलिए मैंने इसमें इलायची पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया है। मिश्रण हल्का सा ठंडा हो गया है और मैं इसे हाथ से अच्छे से छू पा रही हूँ। तो मिश्रण हमारा जब हल्का सा गर्म रहे तभी हमें इसके लड्डू बनाने होते हैं और ये आसानी से बन जाता है। और गर्म में हमें इसे लड्डू बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। तो थोड़ा थोड़ा मिश्रण हाथ में लेंगे और इस प्रकार से दबाते हुए इसके लड्डू बना लेंगे और ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। और ये देखिए हमारा एक लड्डू बन के तैयार है। और मैं बाद में आपको इसे तोड़ के भी दिखाऊंगी कि इसका कितना अच्छा टेक्सचर आया है। और ये लड्डू जब आप इसे तोड़ के देखेंगे ना तो आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा कि आपने इसमें खोए का इस्तेमाल किया है, ऐसा इस लड्डू का टेक्सचर है। तो ये मेरा एक लड्डू बन के तैयार है। अब हमें क्या करना है कि थोड़ा सा सूखा मैंने यहाँ पे नारियल का बुरादा लिया है। नारियल का बुरादे में थोड़ा सा हम इसे इस प्रकार से अच्छे से लपेट देंगे। इससे क्या होगा कि लड्डू हमारा देखने में और भी अच्छा लगेगा। मार्केट से जब हम लड्डू लाते हैं तो आप देखते हैं कि उसके ऊपर हल्का सा नारियल का बुरादा लगा होता है। तो मार्केट की तरह बना रहे हैं तो मार्केट की तरह लुक तो देना ज़रूरी ही है। तो ये मेरा एक लड्डू बन के तैयार है। इसे हम दूसरे बर्तन में रख लेते हैं। लड्डू की इस रेसिपी को आप भी एक बार ट्राई कीजिएगा। इस रेसिपी को बनाते समय अगर आपको कोई भी समस्या आए तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूं।
और मेरी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मेरे उत्साह को और भी बढ़ाता है। और एक एक करके मैंने सभी लड्डुओं को बना के तैयार कर लिया है। और अब मैं इसे आपको एक लड्डू को तोड़ के दिखाती हूँ कि कितना अच्छा हमारा लड्डू ये बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल खोए की तरह। ये देखिए, है ना बिल्कुल खोए वाले लड्डू। और इसे खाने के बाद कोई भी नहीं बता सकता है कि आपने इसमें खोआ नहीं डाला है। मुंह में जाते ही घुल जाने वाले लड्डू हैं। और इसका टेस्ट तो पूछिए मत। आप खुद इसे ट्राई करके देखिए, खा के देखिए, परिवार में सभी को खिलाइए। तो मैं तो चलती हूँ इस लड्डू को अपने परिवार के साथ एंजॉय करने। आप भी बनाएं, खाएं, सभी को खिलाएं। रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ Recipe Mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।